जय श्री कृष्णा स्टूडेंट, आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन की वीडियो है, जो जिनका आज बर्थडे है, subhash chandra bose। वो कौन थे और इन्होंने हमारे जो भारत को आज़ाद कराने में क्या-क्या भूमिकाएं निभाई थी, इन्होंने क्या-क्या कार्य किए थे, उसके बारे में हम जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले इनकी जन्म की तारीख। तो इनका जन्म हुआ था तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को कटक में हुआ था और इनकी मृत्यु, इनकी मृत्यु अठारह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को ताइवान में हुई थी। इनकी पत्नी का नाम एमिली शेकल और इनकी जो शिक्षा थी वो कोलकाता में हुई थी और स्कॉट, स्कॉटिश चर्च कॉलेज जो था वहाँ पर हुई थी। इनके माता और पिता का नाम जानकीनाथ बोस और प्रभावती देवी था। तो ये तो सब इनकी बेसिक जानकारी थी। अब आप जानेंगे इनके बारे में कि इन्होंने क्या किया था जिनके लिए इनको आज याद किया जाता है। और आज जो है, आज से इनके नाम पर पराक्रम, इनके जो बर्थ डेट है उस पर पराक्रम दिवस मनाया जाएगा। तो जानते हैं इनके बारे में। इन्होंने भारत की स्वतंत्रता में एक अग्रणी और सबसे बड़े नेता थे ये। और इन्होंने जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए इन्होंने जापान के सहयोग से आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। और जो आज़ाद हिंद फौज थी इनने, इसने बहुत सारे काम किए थे और इन्होंने बहुत सारे नारे दिए हैं जो मैंने आपको इस कोटेशन में लिख रखे हैं। आप यदि इससे रिलेटेड कोई भी आप स्पीच तैयार करना चाहें तो आप आराम से कर सकते हैं। इनका जो प्रसिद्ध नारा था वो ये था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। इसके अलावा इनके और बहुत सारे, बहुत सारे नारे थे जो अनमोल जो वचन कहते हैं वो थे, जो मैंने इस पूरे जो टॉपिक है इसमें आपको लिख रखे हैं, तो आप इनको देख लें और आपको हेल्प करेंगे इसकी स्पीच में या फिर इसका जो रिटर्न वर्क करेंगे उसमें। तो हम जानेंगे इनके बारे में और भी। तो इन्होंने क्या किया था, तो जो नेताजी थे, इनका नाम नेताजी था, नेताजी कहकर इनको संबोधित किया था। और ये जापान और जर्मनी से ही मदद लेने की कोशिश की थी इन्होंने। और जापान और जर्मनी से जब मदद ली थी इन्होंने, तब इनके लिए बताते हैं कि उन्नीस सौ इकतालीस में इन्होंने जो ब्रिटिश सरकार के गुप्तचर थे उनको ख़त्म कर दिया था। और उसके बाद में ये सिंगापुर के टाउन हॉल में के सामने सुप्रीम कमांडर के रूप में सेना को संबोधित किया था और तब इन्होंने चलो दिल्ली का नारा लगाया था। और उसके अलावा इन्होंने जो इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को subhash chandra bose ने आज़ाद हिंद फौज को सर्वोच्च सेनापति की हैसियत से स्वतंत्रता भारत की अस्थायी सरकार बनाई, जिसमें इन्होंने ग्यारह देशों की सरकारों ने इनको इस आज़ाद हिंद फौज को मान्यता दी थी। और उसके बाद में इन्होंने अंडमान निकोबार की अस्थायी सरकार जो जापान में थी और वहाँ पर इन्होंने जो इसका नामकरण किया गया था। और उसके बाद में इन्होंने बहुत जो हमारे देश को आज़ाद कराने में इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और अंग्रेज़ जो थे वो बहुत ही ज़्यादा जो थे इनसे परेशान हो चुके थे, इन्हें काफ़ी बार जेल भी जाना पड़ा। और जो इनके अनमोल वचन है उसमें से मैं आपको बता रही हूँ कि इन्होंने एक सच्चे सैनिक को सैन्य और आध्यात्मिक दोनों ही प्रशिक्षण की ज़रूरत होती है। तो जो एक सच्चा सैनिक होता है उसे जो सेना का कार्य है वो तो करना है, उसके अलावा आध्यात्म के बारे में इनका भी प्रशिक्षण होना ज़रूरी है। ऐसे इनके बहुत सारे वचन थे जो मैं आपको बता रही हूँ। और भी याद रखिए, सबसे बड़ा अपराध अन्याय सहना है, गलत के साथ समझौता करना है। ऐसी ही बहुत सारी कोटेशंस इन्होंने दी थी। और इनकी जो जब ये मैं आज़ाद हिंद फ़ौज बनाई थी इन्होंने, अंग्रेज़ों से जब इन्होंने लड़ाई की थी और जब ये बहुत सारी जगह इन्होंने अंग्रेज़ों को धूल चटाई थी, विदेशों में भी जाकर इन्होंने और बहुत महत्वपूर्ण कार्य किए थे। और इसी तरह से इन्होंने जो है और इसके बाद में इन्होंने जब जब इन्होंने बहुत बहुत लड़ाई करी तब इन्होंने 6 जुलाई 1944 को रंगून रेलवे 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 स्टेशन से उन्होंने महात्मा गांधी के नाम पर एक प्रसारण जारी किया था। उसमें उन्होंने बताया था कि एक निर्णायक युद्ध किया जाए और, और इसके लिए वह उनसे आशीर्वाद चाहते हैं और शुभकामना चाहते हैं। और इन्होंने यह भी बताया था कि संघर्ष ने मुझे मनुष्य बनाया है, इसमें आत्मविश्वास उत्पन्न हुआ है और मुझमें, और जो पहले मुझमें नहीं था। मतलब यदि आप संघर्ष करते हैं तो आपके अंदर जो है एक पावर आती है और जिससे आप एक किसी भी कार्य को आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने इनकी मृत्यु आज भी विवादास्पद है कि इन्हें इनकी मृत्यु कैसे हुई थी, क्योंकि ये जब जा रहे थे ये एक एरोप्लेन से जाते हैं और वो एरोप्लेन क्रैश हो जाता है, लेकिन उसका बारे में कुछ भी पता नहीं चलता है। तो जहाँ ये जापान में प्रतिवर्ष 18 अगस्त को इसी दिन शहीद शहीद दिवस मनाया जाता है धूमधाम से, वहीं भारत में रहने वाले लोग, परिवार के लोगों आज भी इनका नाम से उन subhash chandra bose की जो मृत्यु हुई थी 1945 में, वो मानते नहीं हैं कि उनकी मृत्यु उस समय हुई थी। क्यों? क्योंकि उनकी जो लाश है वो नहीं मिली थी। इसी तरह से इनके एक और कोटेशन है जो बहुत अच्छी है, उच्च विचारों से कमजोरियाँ दूर होती है, हमें हमेशा उच्च विचार पैदा करते रहना चाहिए। तो ऐसे ही इन्होंने इनकी जो है जयंती मनाई जा रही है एक सौ तेईस जनवरी 2021 जो कि अभी चल रहा है, को 125वीं जयंती मनाई जाएगी और जिसे भारत सरकार पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। तो ये subhash chandra bose की वीडियो थी जिसमें आपने subhash chandra bose के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में जाना। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.